हेलो दोस्तों, how are you, कैसे हैं आप सब लोग, और welcome to my channel Techno World by Dheeraj. And today मैं UNBOXING Zebronics 17 inch monitor, जिसके UNBOXING आज करने वाले हैं। दोस्तों ये zebster के नाम से आती है और इसका मॉडल नंबर है V S one seven H D और एल ई डी monitor है। काफ़ी अच्छी कॉन्फ़िगरेशन है और ये स्क्वायर आता है, 5.4 Aspect ratio पे आता है। और आप देख सकते हैं वॉल माउंट इसमें है दोस्तों, और HDMI port के साथ आता है, साथ में VGA port, दोनों ही पोर्ट दे रखे हैं, तो एक अच्छा ऑप्शन मिल सकता है आपको। और 17 इंच है तो बड़ी स्क्रीन है और इसका resolution भी आपको देख सकते हैं 1280 बाय 1024 पे ये जा सकती है। तो काफ़ी अच्छा resolution ये ले सकती है। एक एंट्री लेवल कहूँगा दोस्तों, काफ़ी एग्रेसिव प्राइस पे आती है, तो आप काफ़ी चीज़ें देख सकते हैं। इसमें HDMI port भी दे रखा है, तो कंपनी ने अपनी तरफ से काफ़ी अच्छी कॉन्फ़िगरेशन दी है, लेकिन प्राइस भी बहुत अच्छा है दोस्तों। ये आपको ऑलमोस्ट ट्वेंटी एट, 2800 या 3000 के आसपास ये आपको market में मिल जाएगी या ऑनलाइन ऑफलाइन मिल जाएगी। तो आप इसको देख सकते हैं अच्छे प्राइस पे। तो चलिए इसके UNBOXING स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, क्योंकि मैं आप सबके लिए डिफरेंट डिफरेंट मॉनिटर्स, लैपटॉप्स और डेस्कटॉप्स की UNBOXING स्टार्ट कर, करता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं बॉक्स के बाहर काफ़ी बड़े बड़े अक्षरों में HDMI port लिखा हुआ है और वॉल माउंट है और LED monitor है, मॉडल नंबर है, zebster लिखा हुआ है। चलिए बैक साइड देख लेते हैं दोस्तों। दोस्तों अब आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा HDMI port, VGA port दोनों आते हैं। 1280 बाय 1024 resolution ले सकती है, वॉल माउंट हो सकती है, Built-in Power Supply है, आपको अलग से कोई अडेप्टर नहीं लगाना। और साइज़ आप देख सकते हैं 43.1 सेंटीमीटर पे। बाकी सब जनरल कॉन्फ़िगरेशन आप देख ही सकते हैं। बाकी इसमें बॉक्स के अंदर क्या क्या आता है वो लिखा हुआ है। प्राइस देख सकते हैं 4600 लिखा हुआ है और मेड इन चाइना है दोस्तों। चलिए दोस्तों अब इसकी UNBOXING स्टार्ट करते हैं। मैं इसे खोल लेता हूँ। VGA केबल आई है दोस्तों इसके साथ, एक पावर कॉर्ड है दोस्तों। इस तरह की स्क्रीन है, स्क्रीन क्वालिटी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है। ग्लॉजी पैनल यूज़ किया है तो काफ़ी शाइनिंग है। और यहाँ पर zebster लिखा हुआ है, नीचे पीछे की तरफ बटन है और आगे power down up menu auto सब लिखा हुआ है। तो बैक साइड देख लेते हैं। बैक साइड में इस तरह से आती है। बटन्स देखिए आप इस तरफ बने हुए हैं इसमें, तो आप देख सकते हैं। और ये शायद मूवमेंट के लिए, अप डाउन करने के लिए, स्टैंड के लिए। और यहाँ पर जेब्रोनिक्स का सीरियल नंबर और सब कुछ लिखा हुआ है, स्टिकर विगर। और मैं आपको नीचे से दिखा देता हूँ। ये देखिए अब आपको VGA port और HDMI port दोनों दिख रहे होंगे और पावर का पोर्ट। तो इसमें दोनों पोर्ट हैं, ये अच्छी बेनिफिट है। और बड़ी स्क्रीन लग रही है, काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। चलिए फटाफट से अब मैं इसका नीचे का बेस लगा लेता हूँ। सिंपल ही है, आपको बस खाली प्लग इन प्ले करना है।
चलिए, ये इस तरह से रेडी हो गया हमारा Monitor. अब आप देख सकते हैं पीछे से इस तरह से है, बहुत स्लीक तो नहीं कहूँगा लेकिन अच्छा है। स्क्रीन बड़ी लग रही है, काफ़ी अच्छी लग रही है देखने में। प्राइस काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हैं तीन हज़ार के अंदर अंदर आपको इतनी अच्छी स्क्रीन मिल जाएगी। और बॉर्डर थोड़ी ठीक ठाक है, प्लास्टिक की क्वालिटी मुझे ठीक लग रही है। दोस्तों मैंने इसको HDMI port के साथ कनेक्ट कर लिया है। परफॉर्मेंस मुझे ठीक ठीक लग रही है, कलर्स क्वालिटी अच्छी है और एग्रेसिव कलर्स कहूँगा, मतलब पंची कलर्स तो नहीं कह सकता, लेकिन हाँ ठीक ठीक है, कलर क्वालिटी अच्छी आ रही है। मैंने इसमें काफ़ी सॉफ्टवेयर यूज़ करके देखे, जैसे कि मैं इसमें वर्ड खोल लेता हूँ तो कलर क्वालिटी मुझे ठीक लग रही है और resolution ही मुझे एक ड्रॉबैक लगा बस इसका, क्योंकि ये हायर एंड resolution भी नहीं जा सकती। जो मिनिमम resolution ये अभी ले रही है वन ज़ीरो बाई टू फोर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो इस resolution के अलावा ये और resolution नहीं ले रहे पा रही है। दोस्तों पहले मेन्यू पे चलते हैं, ये रहा मेन्यू, आप मेन्यू पे भी जा सकते हैं। ऑटो का बटन है, ये देखिए ऑटो पे कर लिया मैंने। अब मैं थर्ड बटन पे चलता हूँ और आप देख सकते हैं ये इस तरह के मोड्स हैं इसमें। brightness थोड़ी सी बढ़ा दी है और ये कलर्स थोड़े से पंची फीके कर रहा है इस टाइम पे। और ये इंटरनेट मोड है, मतलब जनरली जैसे सबके स्टैंडर्ड मोड पे आ गया। तो ये तीन चार मोड दे रखे हैं, मुझे खास कोई अच्छे लगे नहीं है दोस्तों। ऑटो कर देता हूँ मैं। मैं आपको बता दूँ इसमें कुछ ज़्यादा खास फ़र्क नहीं पड़ रहा है, जो इंटरनेट वाला मोड है वही अच्छा लग रहा है और स्टैंडर्ड मोड, बाकी सब में कलर्स को और brightness को काफ़ी डल कर रहा है, तो इतना मज़ा नहीं आएगा। आप स्टैंडर्ड मोड पे ही यूज़ कीजिए, मेरी रिकमेंडेशन ये है। बाकी ये है कि मेन्यू इसमें ये रहा, सेकंड बटन है मेन्यू का, बटन काफ़ी हार्ड है तो आप देख सकते हैं स्टैंडर्ड है, इको है, ये मोड्स दे रखे हैं और आप इसको अप एंड डाउन कर सकते हैं, इस तरह के पोजीशन चेंज कर सकते हैं, जैसे कि मैं अभी चेंज करना चाहूँ, पर अभी ये ऑटो पे है तो मैं कुछ चेंज नहीं कर सकता। ये जो सारे फंक्शंस हैं आप VGA पे यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको VGA मोड पे जब लेके जाऊँगा तब ये काम करेंगे। तो थोड़ा सा मतलब HDMI port दिया ज़रूर है लेकिन काफ़ी लिमिटेड है, आप उसको ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकते। जैसे कि आप देख सकते हैं ये, ये इस टाइम पे ब्लैक स्क्रीन आ रही होगी इस जगह पे, ये HDMI port पे। अभी मैं आपको VGA port पे लेके चलता हूँ तो ये फुल स्क्रीन वर्क करेगा। तो इस तरह के मोड्स हैं, आप देख सकते हैं, तो सपोर्ट करता है HDMI port. दोस्तों ये देखिए ऑटो मोड काम कर रहा है और आप मेन्यू पे चले जाते हैं। अब आप देखते हैं VGA port पे हमने इसे कनेक्ट कर रखा है तो सारे फंक्शंस काम कर रहे हैं। ये पोजीशन उस टाइम पे, ये वी पोजीशन और ये सब कुछ ऑप्शंस सारे ऑफ हो रखे थे उस टाइम पे जब मैंने आपको दिखाया था, क्योंकि उस टाइम पे ये HDMI port पे था और अब VGA port पे तो सारे फंक्शंस काम कर रहे हैं। तो मेरे हिसाब से तो यही है कि अगर आप इसे VGA के हिसाब से यूज़ करना चाहते हैं तो तो ये ठीक है दोस्तों, और अगर आप इसको ये सोचते हैं कि हम इसे HDMI के साथ यूज़ करेंगे तो उतनी परफॉर्मेंस आपको नहीं मिल पाएगी। तो मेरे हिसाब से आपको इसको VGA के सारे यूज़ किए हैं, लेकिन अगर आपको HDMI port के साथ भी यूज़ करना है तो काफ़ी हद तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कम resolution के साथ। अगर आप ज़्यादा resolution पे यूज़ करेंगे तो ये नहीं सपोर्ट करेगी।
तो ये एक ड्रॉबैक है। ओवरऑल वैसे मॉनिटर की क्वालिटी अच्छी है और जो पैनल यूज़ किया है वो ठीक है, एलईडी पैनल है और अच्छी क्वालिटी है, कलर्स तो कोई प्रॉब्लम नहीं है और बिग स्क्रीन है, इस प्राइस पे आपको मिल रही है, अंडर आप इसे तीन हज़ार के अंदर कह सकते हैं। दोस्तों मैंने जेब्रोनिक्स की zebster की 17 इंच एलईडी monitor की प्रॉपर UNBOXING कर दी। काफ़ी अच्छा मॉनिटर है, ठीक है, एग्रेसिव प्राइस पे आता है, उस प्राइस पॉइंट के हिसाब से इसमें मैं ज़्यादा कमियां तो नहीं निकाल सकता, तो बहुत अच्छा मॉनिटर है। तो लेकिन दोस्तों एक ही मुझे ड्रॉबैक लगा कि कंपनी ने इसमें VGA port और HDMI port दोनों दे रखे हैं, लेकिन HDMI port के साथ एक लिमिटेशंस है क्योंकि रेजोल्यूशंस काफ़ी कम है, तो हाई resolution पे ज़्यादा दिक्कत आपको महसूस हो सकती है। जैसे स्क्रीन मेरी कट रही थी वैसी आपकी भी कट सकती है। तो मेरी रिकमेंडेशन यही है कि आप इसे VGA port के पॉइंट आउट के हिसाब से इसे परचेज़ करें, HDMI port के हिसाब से परचेज ना करें, क्योंकि उसमें आपको दिक्कतें आ सकती है। हाई resolution सपोर्ट ही नहीं करेगा तो फ़ायदा क्या होगा। तो VGA port के हिसाब से सही है, फंक्शन सही है, सत्रह इंच पे आता है, स्क्रीन क्वालिटी अच्छी है, बड़ी स्क्रीन है, आपको बेनिफिट मिल जाएगा, कम प्राइस में मिल जाएगी और कलर क्वालिटी अच्छी है और बिल्ड क्वालिटी मुझे अच्छी लगी, प्लास्टिक व्लास्टिक ठीक है इसका, तो वैसे सब कुछ ठीक है और एक साल की वारंटी के साथ आती है और प्राइस भी अच्छा है। तो आप अगर देख परचेज़ करना चाहें तो इसे परचेज़ कर सकते हैं, मैं नीचे buy link दे सकता हूँ। लाइक कीजिए मेरे वीडियोस को और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए फिर मिलेंगे।